इस वीडियो में हम CSS Layout की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है PositionProperty. पोजीशन बेसिकली हम यूज करते हैं किसी भी एलिमेंट को पेज के किसी भी पार्टिकुलर पोजीशन पे, किसी लोकेशन पे प्लेस करने के लिए। पांच तरह के PositionProperty के वैल्यूज हो सकते हैं, उनमें है static, relative, fixed, absolute और स्टिकी। एक एक करके हम इन सब के बारे में डिटेल में समझेंगे और इनके साथ ही हमें कुछ और प्रॉपर्टीज भी बताना पड़ता है, जैसे टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट प्रॉपर्टीज। लेकिन ये जो टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट प्रॉपर्टीज है, ये बिना PositionProperty के काम नहीं करती है, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले हम बात करते हैं पोजीशन static का। बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम कोई भी PositionProperty यूज नहीं करते हैं अपने वेब पेज के अंदर, तो इसका मतलब है कि वो उसका जो पोजीशन है बाय डिफ़ॉल्ट static है, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आप देखो, ये हमने एक डिव लिया है, उसका क्लास है static और उसमें हमने पोजीशन दिया है static. चलिए ट्राई इट योरसेल्फ में मैं चलता हूँ। इस एग्जांपल को ध्यान से देखिए, यहाँ हमने एक डिव के अंदर क्लास लिया है static और ये है हमारा डिव। ओके, इस डिव के अंदर कंटेंट है the div element has position static, ये वाला। तो इसके चारों तरफ अगर आप देखो तो ये एक बॉर्डर है ग्रीन कलर का और इसका पोजीशन है static. static मीन्स कि ये जो नॉर्मल फ्लो है। ओके, अगर मैं पोजीशन static हटा देता हूँ, यहाँ से मैं डिलीट करता हूँ, रन करता हूँ, तो कोई भी फ़र्क आपको यहाँ नहीं दिखेगा, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है दोस्तों, बाय डिफ़ॉल्ट जो पोजीशन होता है वो static होता है, ये नॉर्मल फ्लो होता है आपके एलिमेंट का। नेक्स्ट हमारा है पोजीशन relative. अब देखिए यहाँ पर पोजीशन relative का मतलब क्या है कि जो भी एलिमेंट का नॉर्मल फ्लो है, जो करंट फ्लो है, जहाँ पर एक्चुअली उसे होना चाहिए, उस पार्टिकुलर पोजीशन से हम relative यूज कर रहे हैं। मतलब उस पार्टिकुलर पोजीशन से हमें कहाँ पर इस एलिमेंट को मूव करना है। तो इसको मूव करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, टॉप, लेफ्ट, राइट और या बॉटम। अब यहाँ पर चलिए एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ये है हमारा एक एलिमेंट, इस एलिमेंट के अंदर हमने यूज किया है पोजीशन relative. तो relative अगर हम यूज नहीं करते तो बाय डिफ़ॉल्ट ये कहाँ से स्टार्ट होता दोस्तों, ये यहाँ से स्टार्ट होता है ना। ये मैं आपको करके दिखा देता हूँ, ये मैं static कर देता हूँ। अब मैंने इसको static कर दिया तो बाय डिफ़ॉल्ट देखिए ये इसकी एक्चुअल पोजीशन है। इस एक्चुअल पोजीशन से हमने कर दिया कि इसको relative कर दो, relative to its own position, अपनी पोजीशन के relative. अब क्या चाहते हैं हम, लेफ्ट साइड से 30 पिक्सल मूव हो जाए, ठीक है। अब रन करता हूँ तो ये 30 मूव हो गया, यहाँ से 30 का पैडिंग मिल गया। अब इस 30 को अगर मैं 130 कर दूंगा तो क्या होगा, ये 130 का गैप आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पर टॉप दे दूँगा, ध्यान से समझना, अगर मैं टॉप में आपको 100 पिक्सल्स दे देता हूँ तो अब देखना ये टॉप में कितना फ़र्क आएगा। रन पे क्लिक किया तो टॉप से 100 और लेफ़्ट से 130। तो इस तरीके से आप पोजीशन relative का यूज करके नॉर्मल फ्लो से उस एलिमेंट को एक दूसरे पार्टिकुलर पोजीशन पे प्लेस कर सकते हो। अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप relative यूज कर रहे हो तो इसके आगे और पीछे का जो भी आपका एलिमेंट है, ठीक है, वो इस पोजीशन से कभी उनको फ़र्क नहीं पड़ेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है, एक आगे और एक पीछे, और इसको मैं क्लास relative चेंज कर देता हूँ, relative वन कर देता हूँ। और relative वन बेसिकली क्योंकि कोई क्लास नहीं है तो ये इसका पोजीशन बाय डिफ़ॉल्ट static रहेगा। तो आप यहाँ देखो, ये था हमारा पहला, ये था पहला एलिमेंट। दूसरा जो एलिमेंट था जो एक्चुअल में relative है वो यहाँ पर होना चाहिए था, लेकिन ये इस पार्टिकुलर पोजीशन से इसका जो position relative to this particular point ये 100 पिक्सल आपका यहाँ टॉप में और 130 पिक्सल्स लेफ्ट से इसने यहाँ पर नया पोजीशन ले लिया। और यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि ये जो जगह थी वो खाली हो जाएगी, मतलब एक्चुअली में ये जो एलिमेंट है यहाँ पर होना चाहिए, क्योंकि ये यहाँ से यहाँ पर मूव हो गया तो ये जगह खाली हो जाएगी, इसको कोई फिल नहीं करेगा। ऐसा नहीं होगा कि थर्ड एलिमेंट इस जगह को, मतलब इस जगह पर चला जाएगा, ऐसा नहीं होगा। तो ये ब्लैंक हो जाएगा और ये वाला जो आपका एलिमेंट है इस जगह पर जो भी हमने टॉप, लेफ्ट, राइट या बॉटम दिया है उस हिसाब से पोजीशन ले लेगा। चलिए, आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं पोजीशन fixed. Position fixed basically क्या करता है, ये पोजीशन सेट कर देता है एलिमेंट का relative to view port. View port मतलब जो आपको दिख रहा है, ठीक है। इट मीन्स कि चलो एग्जांपल में चलते हैं, यहाँ पे हम पोजीशन फिक्स कर रहे हैं तो ये हमें ये एरिया यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या है, हमारा व्यू पोर्ट है। तो इस व्यू पोर्ट के अकॉर्डिंगली हम किसी एलिमेंट को एक पार्टिकुलर स्पेसिफिक जगह पर फिक्स कर सकते हैं। तो हमने फिक्स कैसे किया, पोजीशन फिक्स्ड दे दिया और बॉटम जीरो राइट जीरो कर दिया। तो देखिए बॉटम पे चला गया हमारा एलिमेंट और राइट में भी जीरो हो गया। तो राइट के जीरो से और बॉटम के जीरो से स्टार्ट हुआ, तो ये आपका डिव एलिमेंट जो है यहाँ पर पोजीशन fixed इस तरीके से डिस्प्ले हो गया, ठीक है। तो ये फिक्स हो जाएगा। अगर मैं इसको टॉप जीरो कर देता और राइट जीरो, तो देखो यहाँ पर आ जा आ जाना चाहिए इसका, ठीक है। मैं रन पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए तो आपका यहाँ पर टॉप राइट में ये फिक्स हो गया। तो ये है हमारा पोजीशन fixed. All right, next हमारा है पोजीशन absolute. देखिए कई बार क्या होता है कि आपके पास एक एलिमेंट होता है जो किसी और एलिमेंट के अंदर होता है, मतलब कि जैसे इस, इस ये एक हमारा मेन डिव है, इस डिव के अंदर दूसरे डिव हो सकते हैं। जैसे चलिए एग्जांपल में भी आपको बताता हूँ। यहाँ देखिए ये एच टी एम एल है हमारा, ओके। यहाँ पर हमारा पा-, हमारे पास क्या है, एक डिव है, इसके अंदर दूसरा डिव है, ठीक है। तो जो अंदर का डिव है, ठीक है, उसकी पोजीशन को आप absolute दे सकते हो। absolute क्या करता है, absolute जो पोजीशन अगर आप दोगे तो वो अपने पेरेंट के जिसका कोई पोजीशन सेट है, मतलब कि अगर इस डिव का पेरेंट ये वाला डिव है और इसमें हमने पोजीशन कोई भी पोजीशन दिया है, ठीक है, पोजीशन सेट किया, relative है या fixed है या स्टिकी है, कुछ भी है, तो इस एलिमेंट के अकॉर्डिंगली ये वाला जो इनर एलिमेंट है वो उसमें पोजीशन सेट हो जाएगा। तो ये है होता है हमारा पोजीशन absolute, ठीक है। So this position absolute is relative to the nearest positioned ancestor, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि हमने एक डिव लिया है, पहला डिव है हमारा relative. तो relative क्या कर रहा है, यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है और इसमें हमने कुछ भी नहीं दिया, इसकी विड्थ और हाइट हमने सेट कर दी और बॉर्डर दे दिया समझने के लिए। दूसरा जो डिव है वो है absolute. तो पोजीशन absolute जैसे हमने किया तो इस एलिमेंट का जो पोजीशन है इस एलिमेंट के relative वो हो जाएगा। तो टॉप से 80, तो यहाँ से 80 और राइट से 0, राइट से 0, तो ये आपके राइट साइड में ऐसे यहाँ पर चिपक जाएगा। इसकी भी अपनी विड्थ और हाइट है, तो ये अपना एक अपना एक एरिया यहाँ पर डिफाइन कर लेगा। तो दोस्तों ये था पोजीशन absolute. I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। लास्ट है हमारा पोजीशन स्टिकी। देखिए स्टिकी के अंदर दो चीज़ें होती है। ये बाय डिफ़ॉल्ट तो होता है पोजीशन relative, लेकिन जैसे ही आप स्क्रॉल बार यूज करते हो, स्क्रॉल वाले पोजीशन पे आ जाता है तो वो बन जाता है फिक्स। यहाँ पे आप एग्जांपल को देखो, ठीक है, यहाँ पर हमारा पेज यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अब मैं जैसे ही यहाँ स्क्रॉल करूँगा तो I am sticky जो है ये बिल्कुल टॉप में स्टिक हो गया, मतलब वो फिक्स हो गया। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या था, बाय डिफ़ॉल्ट ये एज अ relative काम कर रहा था, पोजीशन relative, लेकिन जैसे ही पेज हमारा ख़त्म हुआ और स्क्रॉल आ गया तो वैसे ही वो उसका जो पोजीशन है वो fixed हो जाएगा। So this is called position sticky. I hope आपको ये वीडियो अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इंटरनेट एक्सप्लोरर पे आपका स्टिकी सपोर्ट नहीं करता और सफारी पर इसे यूज करने के लिए हम यूज करते हैं वेबकिट प्रीफिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर पोजीशन आपने देना है वेबकिट स्टिकी। इससे क्या होगा कि जो सफारी ब्राउज़र है वहाँ पर पोजीशन स्टिकी काम करेगा एंड साथ में आप पोजीशन स्टिकी दोगे बाकी अलग ब्राउज़र्स के लिए। तो चलिए, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा जितने भी मैंने आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ बताई है पोजीशन से रिलेटेड, जिनकी वैल्यूज है स्टैटिक जो डिफ़ॉल्ट होती है, relative, fixed, absolute और स्टैटिक। अब इन चीज़ों का यूज करके आप देखिए बहुत एक अच्छा इफेक्ट्स बना सकते हो। यहाँ इस एग्जांपल में मैं आपको एक बता देता हूँ। एक, एक आपके पास इमेज है, ठीक है, और इस इमेज के अंदर अगर आपने टेक्स्ट को प्लेस करना है, चाहे आप उसके टॉप लेफ्ट में करना चाहो या टॉप राइट में करना चाहो, सेंटर में करना चाहो, बॉटम लेफ्ट में या बॉटम राइट में, ठीक है। मैं आपको सीधा सेंटर वाला बता देता हूँ कि सेंटर में कैसे करते हैं, बाकी सारे आप एग्जांपल्स खुद से कर लेना। तो सेंटर में करने के लिए आपने सबसे पहले क्या देखो, एच टी एम एल पे चलते हैं। एच टी एम एल में हमने लिया है एक कंटेनर, ठीक है। उस कंटेनर के अंदर, अच्छा कंटेनर लिया है, कंटेनर को हमने दे दिया पोजीशन relative, ठीक है। उसके अंदर हमने लिया है एक इमेज जिसकी हाइट और विड्थ कितनी है, 1000 विड्थ है और 300 हाइट है। तो ये इमेज आपको डिस्प्ले हो गया। साथ में हमने ओपेसिटी कर दी 0.3 ताकि इसकी ओपेसिटी कम हो जाए, ताकि जो हमारा टेक्स्ट है वो डिस्प्ले हो जाए, हमें पता चल जाए कि टेक्स्ट कहाँ पर है। इसके बाद हमने एक टेक्स्ट लिया है और उसमें लिखा है सेंटर्ड, उसे हमने एक डिव के अंदर लिया है जिसका क्लास है सेंटर, ठीक है। अब सेंटर को हमने पोजीशन यूज किया है absolute, तो ये जो सेंटर जो टेक्स्ट है, डिव जो है, वो इस इमेज एलिमेंट के relative में पोजीशनड होगा। तो अब हम ये कैसे होगा, टॉप से 50%, तो ये टॉप से यहाँ से 50% यहाँ पर आ गया और विड्थ इसकी हमने कर दी 100%, तो विड्थ इसकी 100% हो गया, ये पूरा कवर कर लेगा। और साथ में हमने टेक्स्ट अलाइन कर दिया सेंटर, तो ये जो टेक्स्ट है हमारा सेंटर में अलाइन हो जाएगा। तो इस टेक्निक का यूज करके हम अपने टेक्स्ट को इमेज के बिल्कुल सेंटर में यूज कर सकते हैं। और हमने यूज क्या किया है यहाँ पर, हमने पोजीशन यूज किया है, PositionProperty. बाकी के एग्जांपल्स जिसमें top left, top right, bottom left और बॉटम राइट है वो आप करके देख सकते हो और इस एग्जांपल को करके आप देख लेना। तो I hope this video is clear to you. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.